वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे।
YOUTUBE में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं।
Everyone, welcome to study for civil services. मैं हूं शशांक लखेरा। आज के इस वीडियो में हम जो है बात करेंगे Khasi Uprising की। देखो एक्चुअली मैं आपको बता दूं कि अभी तक हमने जो revolt देखे हैं वो मेनली बंगाल के इलाके में देखे। देखिए आप अभी ये सोच रहे होंगे कि मैंने तो यहाँ पे जो भी revolt बताया वो तो झारखंड उड़ीसा वाले इलाके में हुए हैं। देखिए वो आप आज प्रेजेंट मैप देख रहे हैं। अगर आप पहले का मैप देखोगे ब्रिटिश इंडिया का तो मेनली ये जो पूरा मतलब बंगाल का हिस्सा है ना वो आपको देखने को मिलेगा। मतलब बंगाल जो है एक बहुत बड़ा जो है प्रोविंस था और आपको उड़ीसा झारखंड जो है ना ये सब आपको बंगाल के एरिया में ही जो है देखने को मिलेगा। तो मेनली उस समय अगर हम ब्रिटिश इंडिया की बात करें तो ये जो है एक बहुत ही बड़ा एरिया जो है हुआ करता था। अब देखिए मेनली ब्रिटिशर्स जो है ना पहले यहाँ पे एंटर करते हैं बंगाल में, इनके सेटलमेंट्स आपको बंगाल में देखने को मिलेंगे, मतलब कोस्टल एरियाज में कलकत्ता के आसपास आपको देखने को मिलेंगे। फिर आपको यहाँ पे बॉम्बे, सूरत, ये सब जो जगह है ना, यहाँ पे गोवा, ये वाले एरियाज में आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन बाकी जगह अगर आप देखो ना, मतलब ब्रिटिशर्स की एंट्री जो है नॉर्थ ईस्ट में जो है आपको बहुत कम देखने को मिलेगी। मतलब नॉर्थ ईस्ट में इनकी जो एंट्री है वो हुई है काफी लेट। जी हाँ, देखिए कैसे मैं आपको बताता हूँ कि 1857 का revolt हुआ, इसके पहले 1757 और 1764 प्लासी और बक्सर का युद्ध जो है हो चुके थे। अब देखो इसके बाद लगभग आप देखो 1800 के आते आते, मतलब 1800 से 1810 के बीच में ये लोग जो है इन सब एरियाज पे जो है एंटर करना शुरू करेंगे। मतलब अभी तक जो है ये सिर्फ इतने एरियाज पे जो है यहाँ पे खेल रहे थे, लेकिन अब जो है ये इस तरफ जो है बिल्कुल यहाँ पे एंटर करेंगे। ना देखो डिस्कशन में इस वीडियो में खासी रेवोल्यूशन के बारे में, एक्चुअली में ये था क्या, नॉर्थ ईस्ट का जो है ये रेवोल्यूशन है, काफी इंपॉर्टेंट है। कई सारे जो एग्जाम है वो जो है आपसे बिल्कुल यहाँ पे पूछा जा सकता है। उसके पहले अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप हमारे पेड ग्रुप जो है ज्वाइन कर सकते हो, ये नंबर्स पे जो है आप कॉल कर सकते हो। इसके साथ साथ free telegram जो चैनल है study for civil service, उसको जो है बिल्कुल यहाँ पे ज्वाइन कर लें। UPSC, BPSC, UPPSC, UP triple S C, EPFO सभी एग्जाम की जो तैयारी है वो बिल्कुल जो है आप यहाँ पे कर सकते हो। Prelims, mains, option, answer writing, evaluation सभी जो चीजें हैं आप वन स्टॉप डेस्टिनेशन है, सभी चीजें जो है आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। आप इन सब नंबर्स पे जो है यहाँ पे कांटेक्ट बिल्कुल जो है कर सकते हो। टेलीग्राम पे, यूट्यूब, इंस्टाग्राम, फेसबुक, हर जगह जो है आपको पेज देखने को मिलेगा, तो बिल्कुल जो है आप सब्सक्राइब कर दो। और अगर आप नए हो तो चैनल को भी जो है सब्सक्राइब कर देना। देखो फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपको समझना होगा Khasi Uprising जो है 1830 से लेकर 1833 तक हुई है। ये मेनली आपको नॉर्थ ईस्टर्न माउंटेन्स एरिया में देखने को मिलेंगे। देखो नॉर्थ ईस्ट में आपको बहुत अच्छे से पता है कि काफी सारे घने जंगल हैं, पूरा एक टेरेन रीजन है, पूरा हिली रीजन है, और Khasi Uprising जो है हमको वहीं देखने को मिलती है। देखिए मेनली खासी जो है एक ट्राइब है, इसके साथ साथ और भी जो कम्युनिटी है वो सब मिलके जो है यहाँ पे revolt करती है। अब बेसिकली इसकी वजह अगर आप देखोगे तो आपको बहुत सारी वजह जो है देखने को मिलेंगी, सिर्फ रेवोल्यूशन की कोई एक वजह नहीं होती। तो Khasi Uprising जो है ये 1833 में होती है मेन रेवोल्यूशन। वैसे तो ये 1830 से यहाँ पे चल रही होती है, लेकिन जो मेन पेस है ना, मेन जो क्रांति है वो आपको 1833 तक जो है देखने को मिलेगी। और ये मेनली खासी और जैंतिया हिल्स के आसपास वाले एरियाज में जो है आपको देखने को मिलने वाली है। ना इस सब चीजों को समझने के लिए आपको मैप को जो है थोड़ा सा यहाँ पे समझना होगा। देखो ये एरिया है मेघालय का, मतलब ये उस समय का जो है हम बात करें तो ये आप देख सकते हो ये जयंतिया हिल्स है, ये जयंतिया हिल्स है, ये खासी हिल्स है, ठीक है। ये सब पूरा जो है खासी हिल्स का यहाँ पे एरिया। देखो होता है यहाँ पे ये कि ये आपको थोड़ा सा जो है यहाँ पे बंगाल देखने को मिलेगा। बंगाल जो है एक तरीके से उस समय का सेंटर हुआ करता था, क्योंकि उस समय जो है भारतीय कैपिटल भी कलकत्ता हुआ करती थी, ठीक है। अब देखो यहाँ पे विद्रोह भी आपको इसके आसपास ही देखने को मिलेंगे, क्योंकि ब्रिटिशर्स जो है अपनी टेरिटरी यहाँ पे फैलाने की कोशिश करते हैं, मतलब अपने आप को एक्सपांड करने की यहाँ पे कोशिश कर रहे हैं। तो मेनली यहाँ पे ये नॉर्थ ईस्ट की तरफ जो है बिल्कुल यहाँ पे बढ़ेंगे। हालाँकि आप देखोगे तो ये लोग लेट जो है इस तरफ बढ़ेंगे, मतलब पहले जो है ये अपने सेटलमेंट इस जगह पे यहाँ पे लगा लेंगे, इस जगह पे जो है ये बाद में बिल्कुल यहाँ पे बढ़ेंगे। आपको पता है अंग्रेज जो है वो किसी भी चीज को नहीं छोड़ने वाले, उनको सिर्फ चाहिए पैसा, तो वो मेघालय की तरफ जो है यहाँ पे बढ़ते हैं। और देखो आज का मैप अगर आप देखो तो आप आज का मैप जो है आपको बिल्कुल यहाँ पे अलग देखने को मिलेगा। अब देखो उस समय जो है ओडिशा का एरिया जो है बंगाल के अंदर अंडर में जो है आता था, तो बेसिकली उस समय के मैप में और आज के मैप में जो है वो काफी सारा डिफरेंस जो है देखने को मिलेगा। अब देखिए होता क्या है कि मेघालय में आपको जो है मेजर फॉरेस्ट रिसोर्सेज देखने को मिलेंगे। आपको पता है मेघालय में सबसे ज्यादा बारिश होती है, फॉरेस्ट भी काफी ज्यादा है, ठीक है। और हम सब बिल्कुल यहाँ पे पढ़ते आ रहे हैं इतने सारे वीडियोस में कि ब्रिटिशर्स क्या करते हैं भैया कि फॉरेस्ट में बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड है, बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टेड है वो फॉरेस्ट में। उनको चाहिए क्या, जंगल, ठीक है, जंगल की लकड़ी से वो यहाँ पे कमाएँगे पैसे। आपको पता है कि बाहर की जगहों पे जो लकड़ी है उसकी बहुत सारी डिमांड होती है, और लकड़ियों की भी आपको कई सारी वैरायटीज देखने को मिलेंगी, ऐसा नहीं कि एक ही जो है वैरायटी है। तो मेनली अगर आप थोड़ा ईस्ट इंडिया कंपनी को एनालिसिस करोगे ना, एनालिसिस करोगे ईस्ट इंडिया कंपनी का, तो आपको ये समझ में आएगा कि भैया एक कंपनी ट्रेड करने आती है, उसके बाद ये जो है पूरे तरीके से अपनी आर्मी भी यहाँ पे स्टेब्लिश कर दी, तो अब जो है ये बिल्कुल यहाँ पे रूल भी करती है। तो ईस्ट इंडिया कंपनी अब यहाँ पे क्या करती है कि एक रूट जो है बनाने की कोशिश करती है कि ब्रह्मपुत्र वैली से लेके जो सिलहट का जो एरिया है ना, इन सब जगहों पे जो है हम क्या करेंगे, गारो और जयंतिया हिल्स के बीच में जो टरेन है उसके बीच में जो है हम यहाँ पे ऑक्यूपाई करेंगे, ठीक है। ऑक्यूपाई करने के बाद बेसिकली एक रूट जो है बनाने की यहाँ पे कोशिश करते हैं। लेकिन देखो इन सब चीजों को देखते हुए जो खासीज हैं, गैरोज हैं और भी कम्युनिटी जो है यहाँ पे यूनाइट हो जाती है। अब तिरोत सिंह जो है यहाँ पे लीडर होते हैं। तिरोत सिंह जो है इस पूरे जो क्रांति है उसके ये लीडर आपको देखने को मिलेंगे। खासीज, गैरोज, खमतीज, सिंगफंस, तो ये सब जो ट्राइब्स है ना, ये सब जो कम्युनिटी है, ये सब जो है एक साथ यहाँ पे आती हैं और तिरोत सिंह जो है यहाँ पे लीडर होते हैं। तो एक बात ध्यान रखना कि खासीज जो यहाँ पे रिवॉल्यूशन हुआ था, खासीज जो revolt हुआ था, किसकी लीडरशिप में हुआ था, तिरोत सिंह की जो है लीडरशिप में आपको देखने को मिलेगा। अब देखो होता यहाँ पे यह है कि ये जो है ना, ये जो कम्युनिटीज हैं ये सब यहाँ पे बैंड कर देती हैं कि नहीं भैया आउटसाइडर जो है पूरे तरीके से यहाँ पे इस प्लेन्स में नहीं आएँगे। मतलब प्लेन्स से जो मतलब जो समतल इलाका है वहाँ से लोग यहाँ पे किस तरफ सेटल हो रहे हैं, जो पहाड़ी इलाका है वह यहाँ पे सेटल हो रहे हैं। अब देखो जैसा कि मैंने पहले आपको यहाँ पे एक चीज बताई थी कि जो अंग्रेज हैं वो भूखे हैं किसके, उनको चाहिए फॉरेस्ट।
ठीक है, अब जब ये सब ट्राइब यहाँ पे ये देखने लगी कि भैया ये जो अंग्रेज है ये सब जगह छोड़ के हमारे हिस्से को क्यों यहाँ पे कब्जा रहे हैं, मतलब ये मेघालय की तरफ यहाँ पे क्यों बढ़ रहे हैं, तो ये सब जो है यूनाइट होती हैं, खा-, खासीज, गैरोस, खमतीज, सिंगफंस, ये सब जो कम्युनिटी है ये सब यहाँ पे एक साथ आ जाती हैं और फाइनली जो है ये revolt करना जो है शुरू करती हैं कि ये जो अंग्रेज हैं हमारी ज़मीन पे क्यों आ रहे हैं, ये अपनी ज़मीन पे रहें, कलकत्ता में ठीक है इनका जो है राज है, लेकिन उसके बाद अगर आप देखो तो ये हमारे एरियाज में जो है क्यों आ रहे हैं, हमारे जंगल में जो है ये क्यों एंटर कर रहे हैं। अब देखो ये मूवमेंट जो है धीरे धीरे यहाँ पे पेस पकड़ने लगा कि भाई ठीक है ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन हमको बहुत ज्यादा परेशान कर रहा है। अब ब्रिटिश यहाँ पे एक और प्लान करते हैं कि भैया ये जो है रूट यहाँ पे डेवलप करेंगे, मतलब जो रूट है, मतलब जो रास्ता है वो यहाँ पे बनाएंगे। अब देखो खासी लीडर की टेरिटरीज जो है इन सब के बीच में यहाँ पे आ रही थी, ये हिल्स के बीच में इनकी जो है पूरी प्रॉपर्टी यहाँ पे थी, ये लोग जो है, अ, खेती करते थे, मतलब जंगल में बहुत सारी लकड़ियाँ जो है यहाँ पे काटते थे, इसी पे जो है यहाँ पे इनका पूरा जीवन जो है डिपेंडेंट था। लेकिन जब यहाँ पे इन लोगों ने ये प्लान किया ब्रिटिशर्स ने कि भैया हम क्या करेंगे, हम जो है रूट को यहाँ पे डेवलप करेंगे, तो इन सब चीज़ों को देखते हुए खासीज को जो है एक बैटल यहाँ पे लड़ना पड़ा। खासीज ने यहाँ पे कहा, क्या कहा कि भैया ठीक है अब जो है हम बिल्कुल आपसे यहाँ पे लड़ेंगे, और बैटल जो है होता है और ब्रिटिश क्या करते हैं हाईलैंड्स पे जो है पूरे तरीके से यहाँ पे कंट्रोल ले लेते हैं। अब देखो यहाँ पे ब्रिटिशर्स को भी जो है आपको समझना होगा, ब्रिटिशर्स बहुत होशियार थे। ब्रिटिशर्स क्या करते थे, ब्रिटिशर्स जो है पूरे तरीके से पॉलिटिक्स खेल लेते थे। वो लोग जो है पैसा यहाँ पे दे देते थे, कुछ यहाँ पे कर देते थे, उनके लोगों को अपनी तरफ यहाँ पे कर लेते थे, जिससे जो है उनको काफी सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मिल जाती थी। इस वजह से जो है कई सारे वॉर जो है ब्रिटिशर्स यहाँ पे जीत जाते हैं। दूसरी चीज यहाँ पे ये भी है कि हमारे पास जो है यहाँ पे एम्यूनेशन की कमी थी, जो हमारे लोग थे उनके पास एम्यूनेशन की कमी थी, थोड़ा गाइडेंस की यहाँ पे कमी थी, तो बहुत सारी जो है कमियां रही, जिसकी वजह से ब्रिटिशर्स जो है हमेशा ही यहाँ पे जीतते जा रहे हैं। तो बेसिकली ये था Khasi Uprising. बेसिकली खासी विद्रोह था क्या, ये आपको जो है मेघालय वाले एरिया में आपको देखने को मिलेगा मेनली। देखो ये हम उस समय की मेघालय की बात की बात कर रहे हैं, मतलब आपको सिर्फ हिल्स या हिल्स याद रखना है तो ठीक है, जयंतिया जो हिल्स है उसके आसपास वाले इलाकों में जो है ये यहाँ पे होगा मेनली। उस समय का अगर आप मैप देखो ब्रिटिश इंडिया का, तो वो जो है वो अलग ही मैप था। उस समय जो है कोई भी, अ, जो सिर्फ किंगडम्स है वही आपको जो है देखने को मिलेंगे, जो प्रोविंस होते थे वो सब आपको जो है देखने को मिलेंगे। और एट लास्ट आपको पता ही कि आखिरी में क्या हुआ होगा, ब्रिटिश ने ब्रूटली बहुत ही बुरी तरीके से इस पूरे विद्रोह को जो है खत्म कर दिया। आपको पता है कि ब्रिटिशर्स जो है गोली चलाने में बिल्कुल भी पीछे नहीं हटते थे, उनका सिर्फ काम था कि हमको जो है पैसे चाहिए, चाहे वो किसी भी तरीके से हो। इसके साथ साथ जो ये रूट बनाया जा रहा था ना, उसमें भी अगर आप देखोगे तो कई सारे प्रॉब्लम थी, जो ये सब लोग थे उनसे जो है फोर्स लेबर यहाँ पे कराई जा रही थी। तो बेसिकली ये भी जो है एक रीजन आपको इस पूरे revolt का देखने को मिलेगा। तो एट लास्ट I hope कि आपको जो है इस वीडियो में Khasi Uprising के बारे में काफी कुछ जो है जानने को मिला होगा। आप अपने ओपिनियन लिखिएगा जरूर। इसी के साथ ये तंत्र इस वीडियो का सुनने के लिए बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।